जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के लोगों में तमसो माँ ज्योतिर्गमय जोड़ दिया गया है। पहले सिर्फ लोगो था, लेकिन उसके चारों तरफ अब जो लिखा गया है तमसो माँ ज्योतिर्गमय, इसको लेकर तमाम शिक्षकों की अलग अलग राय है। इस पर मैं बातचीत कर रही हूँ। इस वक्त हमारे साथ हैं JNU के प्रोफेसर हैं एसआईएस के, उनसे बातचीत करेंगे डॉक्टर प्रवेश कुमार जी। सर, आप क्या मानते हैं इसको लेकर कि जो तमसो माँ ज्योतिर्गमय जो जोड़ा गया है, ये इतने सालों पुराना LOGO है, उसमें कुछ जोड़ना कुछ घटाना, कहीं ना कहीं फिर तरह तरह की बातें शुरू होती है, क्या मान?
नहीं, मैं पहले तो JNU की वाइस चांसलर का बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने एक अच्छा निर्णय लिया। भारत की सनातन हिंदू संस्कृति है और भारत की सनातन हिंदू संस्कृति दुनिया में एक ऐसी संस्कृति है जो सबको साथ में ले चलने की बात करती है, सबके साथ साथ विकास की बात करती है। और इसमें कुछ ऐसा आ, कुछ बुरा नहीं है, ये हमारा दर्शन है जहां हम कह रहे हैं सत्य से असत्य से सत्य की ओर चलना, जहां हम कह रहे हैं अंधकार से उजाले की ओर प्रकाश की ओर चलना। और ज्ञान का हेतु क्या है? ज्ञान का हेतु भी तो यही होता है ना कि एक एक बालक होता है, अबोध बालक होता है, उसको बौद्ध बालक बनाना, उसको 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 पढ़ा लिखा करके उसको अपने समाज जीवन में कैसे उसने आचरण जीना है उसकी ओर लेके जाना, यानी कि एक अंधकारमय स्थिति से एक प्रकाशमय स्थिति को ले जाने का काम जो गुरु करता है। गुरु का अर्थ भी तो यही है, प्रकाश की ओर ले जाने वाला, वही इसके इसके अंदर है। और ये एक अच्छा निर्णय है और देर हुई, इससे पहले भी जो वाइस चांसलर्स थे इस विश्वविद्यालय में वो उनको करना चाहिए था। इसलिए मैं इस वाइस चांसलर का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने कम से कम भारत की संस्कृति, भारत के हिंदू संस्कृति को लेकर के एक बड़ा निर्णय लिया और इसकी प्रशंसा होनी चाहिए।
सर, आप पूर्व ईसी मेंबर भी रहे हैं, तो क्या आ, किसी की तरफ से अभी फ़िलहाल इसको लेकर आपत्ति दर्ज कराई गई है कि क्यों ये लिखा गया है? क्या आ, इस दौरान इसमें कुछ बदलाव की वजह क्या है?
नहीं, मुझे नहीं लगता कोई विरोध होना चाहिए, क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी कोर्ट में भी रहा तो कोई विरोध तो नहीं होता है किसी चीज़ का। अगर होता तो वो आता, वो आता पटल पे। और इसका कौन विरोध करेगा? कुछ वामपंथी लोग विरोध कर सकते हैं राजनीति करने के लिए, लेकिन वो कमरे में विरोध करेंगे या नहीं करा है, अगर करा होता तो कुछ ना कुछ होता, ऐसा नहीं हुआ होगा। और मुझे लगता है कि ये तो भारत की सनातन संस्कृति के प्रतीक हैं, सनातन संस्कृति को दर्शाने वाले, बताने वाली चीज़ें हैं, विचार हैं, इनका भी विरोध कोई कैसे कर सकता है? और जिन्होंने सनातन का विरोध किया था, आपने उनका हाल तो देख ही लिया है ना, सनातन का विरोध करने वालों का हाल तो देख ही लिया। और जो लोग इस लोगों का भी विरोध करेंगे उनकी भी फिर आने वाले समय में उनका भविष्य भी अच्छा नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है।
लेकिन सर, इस दौरान एक हमेशा होता, वजह क्या थी? क्या किसी की तरफ से इसको लेकर प्रपोजल रखा गया था, उसके बाद विश्वविद्यालय ने इस पर ईसी की मीटिंग में इसको लेकर गए, वहाँ से पास करा कर इस पर, या फिर जो वाइस चांसलर है उनकी तरफ से ही कुछ इसको लेकर पहल की गई?
देखिए, भारत जब आज़ाद हुआ तो भारत जब आज़ाद हुआ तो बहुत सारे प्रतीकों को, जो भारत के जो प्रतीक थे उनको आगे लाने का काम किया गया। बहुत सारी सड़कें थी, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस थे, उनके नाम ब्रिटिशर्स के नाम पे थे, उनको भी बदला गया। जब से नरेंद्र मोदी सरकार आई, उस सरकार ने भी भारतीयता पर बेस्ड, सनातन पर बेस्ड बहुत सारी चीज़ों को आगे लाने का, का काम किया। हमको हमारे पुरातन पर, हमारे भविष्य, हमारा जो पास्ट है, अतीत जो है, उस पर हमको गर्व भी होना चाहिए। हमारे ऋषियों ने बहुत पहले बहुत सारी बातें कह दी हैं, क्या वो हमारे ज्ञान में नहीं आनी चाहिए क्या? हम तो कह रहे हैं कि ये काम पहले होना चाहिए था, ये आज हुआ है, देर से हुआ, लेकिन अच्छा हुआ, और इसको लोगों ने अप्रिशिएट ही करना है। मुझे नहीं लगता इसका कोई विरोध करेगा। और शैक्षिक संस्थानों में तो यह होना ही चाहिए, शैक्षिक संस्थानों में तो ये इस, इस विचार को आगे बढ़ना ही चाहिए, है ना? क्योंकि एक छात्र जो है वो वास्तव में प्रकाश की ओर जाता है जब वो शिक्षा संस्थानों में आता है, तो उसको उसके भान भी होना चाहिए।
सर, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में जो कुछ भी होता है उसकी बात सिर्फ इस कैंपस के अंदर नहीं होती, उसकी बात देश भर में होती है और देश के बाहर भी होती है। तो चूँकि आपत्ति सिर्फ विश्वविद्यालय की नहीं है या कुछ टीचर्स की तरफ से आना या कुछ स्टूडेंट्स की तरफ से, लेकिन टिप्पणियाँ तो लोग इससे बाहर के लोग भी करते हैं।
देखिए, JNU नो डाउट, मैंने पहले भी बहुत बारी में कहा कि देश और दुनिया की टॉप यूनिवर्सिटी में एक है। यहाँ एक अकादमिक इन्वायरमेंट है और अकादमिक इन्वायरमेंट है और वहाँ चर्चाएं, परिचर्चाएं, डिबेट्स का एक कल्चर है। तो किसी भी विषय पर चर्चा तो होगी, वो होनी भी चाहिए। वो भारतीय संस्कृति का हिस्सा है जहाँ पर चर्चा और परिचर्चा होती है, है ना। वो कहते हैं ना कि अलग-अलग व्यक्ति मुंडे मुंडे और जो है उसका विचार अलग-अलग होता है, एक अलग-अलग सिर और अलग-अलग विचार। ये तो भारत की संस्कृति है। और इसलिए अगर JNU के अंदर, इस JNU में के अंदर से कोई ऐसी बात होती है या उसके बाहर भी कोई बात करता है, करना चाहिए। लेकिन हम ये मानते हैं कि भारत की यह भी संस्कृति का हिस्सा है कि आपस में सारी चीज़ों पर सहमति भी बन जाती है। जो सही होता है वो निकल कर ऊपर आ जाता है, जो सही नहीं होता वो चला जाता है। तो ये एक संस्कृति, भारत की संस्कृति, भारत के तत्व जो है वो यही है, है ना। इसलिए मैं तो बार-बार बार-बार इस चीज़ की प्रशंसा कर रहा हूँ कि अच्छा निर्णय वाइस चांसलर ने लिया। जब से हमारी वीसी यहाँ आई है उन्होंने काफ़ी सारे रिफॉर्म्स किए हैं, जिसमें ये भी एक बड़ा अच्छा काम उन्होंने किया है और इसको देर से हुआ पर अच्छा हुआ।
Thank you so much sir. तो ये हैं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में प्रोफेसर हैं डॉक्टर प्रवेश कुमार जी। उन्होंने बताया कि देर से फैसला हुआ, लेकिन ये फैसला को उन बिल्कुल स्वागत योग्य वो बता रहे हैं और कह रहे हैं कि पहले के जो वाइस चांसलर थे वो नहीं कर पाए, लेकिन मौजूदा वाइस चांसलर ने जो किया वो स्वागत योग्य है। कैमरा पर्सन मनीष के साथ में शालिनी वाजपेयी, टीवी नाइन।